नमस्कार, Sunshine classes jaridih में आपका स्वागत है। मैं VIVEK VERMA आपका स्वागत करता हूं। आप सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। आप हमारे YouTube channel के साथ जुड़े हैं, इसके लिए आप सभी का शुक्रिया। मैं आशा करता हूं कि हम जो पढ़ा रहे हैं आपको अच्छा लग रहा है और मैं आशा दिलाता हूं, ये भरोसा दिलाता हूं कि आप निराश नहीं होइए, आप आसानी से हम आपको सभी कंटेंट उपलब्ध कराएंगे। आप सिर्फ मेरे साथ जुड़े रहें। हमने पिछले वीडियो में बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के पार्ट वन को देखा था, सिलेबस देख रहे थे हम लोग, और आज हम लोग बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के पार्ट टू सिलेबस, सिलेबस के पार्ट टू को देखेंगे। हमने बताया था कि कुछ बाईस टॉपिक्स पढ़ने हैं और हमने बारह टॉपिक पर डिस्कशन किया था कि कितने नंबर के सवाल कहाँ से पूछे जाते हैं। आज हम लोग बचे हुए दस टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे और उसमें जानेंगे कि कितने नंबर का सवाल कहाँ से पूछा जाता है। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे टेलीग्राम चैनल पे आप ज़रूर जुड़ें। वहाँ प्रतिदिन आपके लिए क्वेश्चंस आते हैं, जिन क्वेश्चन को आप जब कभी भी बैठे प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आंसर क्या होगा इसका। आपको किताब पढ़ने की भी उतनी ज़रूरत नहीं होगी। दस बीस क्वेश्चन आप डेली अगर प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपके मनोमस्तिष्क पर बैठ जाएगा उन क्वेश्चन, और वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो ctet के एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, Jtet के एग्जाम में इंपॉर्टेंस क्वेश्चंस हैं। वो सारे क्वेश्चन जो हैं हम प्रतिदिन कोशिश करते हैं आठ दस क्वेश्चन डेली उसमें डालें। आप उसमें आ, क्लिक करेंगे तो आपको सही और गलत का प्रोसेस बताएगा कि आप सही पर जवाब दे रहे हैं कि गलत जवाब दे रहे हैं, मतलब एक क्यूज के माध्यम से आपका आंसर वो करेक्ट करेगा और साथ में सही आंसर भी बताएगा, साथ में कितने लोगों ने सही जवाब दिया है वो भी आपको वहाँ दिखाएगा। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हैं, हम लोग शुरू करते हैं आज का क्लास। आज का क्लास हम देखेंगे तो आज हम लोग देखते हैं कि बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में हम लोग चलेंगे तेरहवां टॉपिक्स पे। देखिए टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक टॉपिक को जब हम लोग समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये। अभी सिर्फ हम लोग भूमिका देख रहे हैं कि टॉपिक से कितना नंबर का सवाल पूछा जाता है। आप इसे नोट करके जरूर रखें। नोट अगर आपके कॉपी में रहेगा किया हुआ तो आप जब कभी भी उल्टाएंगे इसे, जब कभी भी देखेंगे इसे, तो आपके आसानी से आपको ये समझ में आते चल जाएगा। चलिए देखते हैं, पहला तेरहवां नंबर टॉपिक्स है विविध पृष्ठभूमि से वंचित बच्चों का पहचान। देखिए क्या है, हम लोग शिक्षक हैं तो हमें पता है, अगर आप हम लोग स्कूल में जब पढ़ा रहे हैं तो हमारे पास एक ही तरह के बच्चे नहीं आते हैं, कुछ बहुत अमीर होते हैं। अब ड्रेस कोड के बारे में हम लोग जानते हैं, ड्रेस कोड इसलिए लागू किया जाता है क्योंकि समानता दिखाई जा सके।
बड़े घराने के बच्चे, छोटे घराने के बच्चे, अच्छे बच्चे जो बहुत पैसे वाले बाप के बेटे हैं, वो अगर आते हैं, अगर ड्रेस कोड ना होता तो वो बहुत अच्छे तरीके से ड्रेस पहन के आते हैं, कुछ और तरीके फॉर्चूनर कार वगैरह बहुत सारी चीज़ें से आते हैं। और छोटे जो मध्यम वर्गीय या निम्न वर्गीय के बच्चे हैं, उन्हें उनका क्या होता, गिलानी होता कि यार हम इस तरह क्यों नहीं है। <laughs> तो हमारे जो शिक्षा शास्त्र ही हैं और जो विद्यालय प्रबंधन समितियां हैं, विद्यालय को चलाने वाले लोग हैं, जो हमारे आ, सरकार हैं, उन्होंने ये ये निर्णय लिया हमारे पूरे कि ड्रेस कोड होना बहुत ज़रूरी है। तो ये एक एक उदाहरण है। हम यहाँ क्या करेंगे कि विविध पृष्ठभूमि से वंचित बालकों की पहचान करेंगे कि बहुत सारे पृष्ठभूमि से बालक आते हैं जो हो सकता है कि वो एक टाइम आते हैं यहाँ सिर्फ खाना खाने के लिए। सरकारी विद्यालय में ऐसा बहुत अधिक अधिक होता है कि वो स्कूल इसलिए आते हैं क्योंकि वहाँ खाना मिलता है, बिस्किट मिलता है, केला मिलता है, सेब मिलता है, अंडा मिलता है। और हो सकता है कि सेकेंड टाइम जो है वो स्कूल से जाने के बाद जो है वो कहीं काम करते हों। तो इस तरह की बच्चों की पहचान करना हमें सिखाया जाएगा। ये टॉपिक बहुत छोटा है, इसमें बहुत कम चीज़ें आपको मिलेंगी और एग्जाम में जो है इससे एक या दो को एक क्वेश्चन लगातार पूछा गया, दो तो नहीं कह सकते हम लोग क्योंकि एक आध बार दो क्वेश्चन पूछा गया तो उसको नहीं लेके चलेंगे। तो एग्जाम में हमेशा एक क्वेश्चन इससे पूछा गया है, तो आप चलेंगे कि ये हमारे लिए एक मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंस है टॉपिक। चौदहवां नंबर है पिछड़े विकलांग तथा अधिगम अशक्तता वाले बालकों की पहचान। देखिए पिछड़े, ये बहुत बड़ा शब्द है, बैकवर्ड। हम लोग को सरकार ने बांटा है जनरल, बैकवर्ड, एसटी और ओबीसी, एसटी और एससी में। तो पिछड़े जो ऐसे तो हैं जो अपने आप को कह सकते हैं कि वो पिछड़े समाज में आते हैं, लेकिन वो इतने पिछड़े हैं कि वो उन्हें खाने तक का नहीं है। उनका जाति जो है वो पिछड़े समाज में आ जाता है, लेकिन वो बहुत गरीब हैं। इस तरह के व्यक्ति को पहचान करना। विकलांग जो किसी ना किसी तरीके से कोई बहरा है, कोई अंधा हो सकता है, कोई लंगड़ा हो सकता है, किसी तरह की विकलांगता है या अधिगम की अशक्तता। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्हें जो विकलांग नहीं है लेकिन उनकी समझ शक्ति आम स्टूडेंट्स की अपेक्षा कम है, तो उन सारे स्टूडेंट्स की भी बालकों की पहचान करने हमें सिखाया जाएगा। जैसा कि हम देखते हैं सरकार जो है आ, एक विद्यालय चलाती है जो मूक बधिर विद्यालय होता है, मतलब अंधे बहरों और मतलब कह सकते हैं विकलांगों के लिए विद्यालय चलाती है, लेकिन वो विद्यालय हमसे बहुत दूर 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 होता है। मान लेते हैं हमारे गांव के अगल बगल तो नहीं दिखता है वो, तो वो एक डिस्ट्रिक्ट में एक विद्यालय होता है, तो वहाँ तक सभी बच्चों को पहुँचना संभव नहीं हो पाता है। तो हमें इन सारे चीज़ों का ज्ञान अगर इन क्लासेसों के माध्यम से पता होगा तो हम उन बच्चों को साथ में भी पढ़ा सकते हैं।
जहां हम पढ़ा रहे हैं वहां साथ में पढ़ा सकते हैं, तो हमें इनका भी ज्ञान पहचान का आना चाहिए कि आखिर पिछड़े व्यक्ति कौन है, विकलांगता के साथ अधिगम में अशक्तता हो रही है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से दो, तीन और चार, दो नंबर या तीन नंबर या चार नंबर का सवाल पूछते आया है हमेशा। कभी कभी दो पूछा है, कभी कभी तीन, कभी कभी चार, यानी हम कह सकते हैं इसे हम चार के साथ पढ़ेंगे। ये हमारे लिए चार नंबर मतलब चार क्वेश्चन हमारे लिए देगा वो। आगे बढ़ते हैं, प्रतिभाशाली एवं सृजनात्मक बालकों की पहचान। देखिए दोनों एक दूसरे से अपोजिट है। ये था क्या, जो अधिगम की अशक्तता, मतलब जिसे पढ़ाई समझ में नहीं आती है, और ये क्या है, प्रतिभाशाली, मतलब एक बहुत अच्छा व्यक्ति स्टूडेंट है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, वो अच्छा स्टूडेंट जो है समाज के बहुत सारे बंदिशों में दब जाता है। शुरुआत में प्रतिभाशाली होता है, उसे पढ़ने की बहुत ललक होती है, खेलने की बहुत ललक होती है, उसके अंदर चीज़ें समझने की बहुत ललक होती है, एक्सपेरिमेंट करने की बहुत ललक होती है। आपने देखा होगा बच्चों को कोई चीज़ बनाने के लिए बोला जाता है कि आप एक ड्राइंग बना के लाइए, तो उन ड्राइंग में बहुत सारे क्रियाकलाप करके लाते हैं वो। आपने बच्चों को देखा होगा, अगर आप कहते हैं उससे कि किसी तरह का हैंडवर्क बना के लाइए, तो बच्चे अपने क्रिएटिविटी के साथ हैंडवर्क करके लाते हैं। हाँ, आज के इस परिप्रेक्ष्य में यूट्यूब एक ऐसा माध्यम बन गया है जो हैंडवर्क को अपने क्रिएटिविटी के साथ नहीं करते, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे प्रतिभाशाली होते हैं जो क्रिएटिविटी को अपने अंदर की क्रिएटिविटी को जगाते हैं। तो उन प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान करना हमें, और साथ में सृजनात्मक जो सोच सकते हैं, चीज़ों को सोच सकते हैं, अपने अंदर समझ ला सकते हैं, सृजन कर सकते हैं, जगा सकते हैं अपने आप को, इन सारे बच्चों की पहचान करना है। और इन बच्चों को हमें और प्रेरित करना है कि तुम और आगे तक जा सकते हो, तुम्हें और आगे तक जाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इन सारे चीज़ों को भी हमें ध्यान रखना है। और ये एक टॉपिक पढ़ना है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस टॉपिक से अगर बात करें हम लोग, तो इस टॉपिक से दो, कभी-कभी एक या दो या तीन मार्क्स का सवाल पूछा है। कभी एक सवाल, कभी दो सवाल, कभी तीन सवाल, हाईएस्ट तीन सवाल। हम ये चार लिख रहे हैं मतलब हाईएस्ट चार हैं, तो हम मान के चलेंगे कि एक दो तीन, मतलब तीन तो नेसेसरी है, हम मान के चलेंगे कि दो या तीन सवाल इससे आएंगे ही आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों के सोचने एवं सोचना एवं सीखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे क्या सोचते हैं और क्या सीखते हैं, देखते हैं हम लोग कभी भी क्लास ले रहे होते हैं, बच्चे उटपटांग सवाल पूछ देते हैं। सवाल उटपटांग होता है, हमारे लिए लगता है उटपटांग, लेकिन वो बच्चा ऐसा क्यों सोचा, ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम साइंस पढ़ा रहे होते हैं और हम इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात कर रहे होते, बिजली के बारे में बात कर रहे होते हैं, और बच्चा ये पूछ रहा होता है कि सर किसी को हम बिजली के बनने के बारे में बात कर रहे होते और बच्चा ये पूछ रहा होता है कि सर चिड़िया को करंट क्यों नहीं लगती है, चिड़िया जब तार पे बैठ जाती है तो उसको करंट क्यों नहीं लगती है? तो अब सवाल उनके दिमाग में कैसे उठाइए, ये भी सोचने लीजिए, क्योंकि हम लोग बिजली के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं तो वो भी बिजली से रिलेटेड ही सवाल पूछा हमारे बीच, लेकिन उसका सवाल कुछ अलग परिप्रेक्ष्य में था। क्यों था? क्योंकि वो इस चीज़ को कहीं ना कहीं देखा होगा और उसके बारे में बार-बार सोचता होगा। तो जब लगा कि ये बिजली पढ़ रहे हैं हम लोग, तो क्यों ना सर से इसका जवाब ले लें। तो इस तरह की जो सोचने की शक्ति है वो बच्चों के अंदर बहुत अधिक अधिक होती है। तो बच्चों में सोचने की और सीखने की शक्ति जो है, जब बच, बच्चा मतलब जीरो से अठारह साल के पहले तक, ये तभी हम लोग पढ़ेंगे। डीएलएड में जो है हम लोग बारह, जनरली हम लोग बारह या चौदह साल तक पढ़ेंगे। तो बारह या चौदह साल तक बच्चे के सीखने की प्रवृत्ति बहुत अधिक होती है। बाद में जो प्रवृत्ति है वो एक पक्ष पे चल जाता है, एक जगह पे केंद्रित हो जाता है। इस समय जो है बच्चा में ललक होती है हर चीज़ सीखने का। कोई चाहता है कि हम क्रिकेट भी सीखें, पढ़ने भी सीखें, फुटबॉल भी सीखें, ये भी खेल लें, वो भी पढ़ लें, ये भी देख लें, वो भी कर लें, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती है। लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाता है, अठारह साल के हो जाता है, अठारह साल के अबव हो जाता है, तो बच्चा जो है एक चीज़ पर केंद्रित हो जाता है। उसे केंद्रित होना बहुत ज़रूरी भी होता है, लेकिन जो प्रवृत्ति बचपना होती है वो बचपना फिर वो नहीं रहता। ये भी चीज़ें सीखेंगे आखिर ये बदलाव क्यों होता है, हम लोग आगे सीखेंगे इसके बारे में। सत्रहवां नंबर की बात करें, हाँ इससे अगर सवाल की बात करें कि इससे सवाल कितने नंबर के आते हैं, तो हम देखें इससे अगर सवाल, तो इससे सवाल जो है एक नंबर के पूछे जाते हैं, मतलब एक सवाल हमेशा पूछा जाता है। ठीक, लास्ट अगर देखें सत्रहवां नंबर इधर है, इस तरफ का लास्ट, कि शिक्षण अधिगम की मूल प्रक्रियाएं। शिक्षण अधिगम की मूल प्रक्रियाएं मतलब जो हमें सिखाया जाता है, शिक्षा में हमें जो अधिगम करवाना है, सिखाना है, उसकी मूल प्रक्रियाएं क्या हैं, हमें किस तरह बच्चे के साथ कंटेक्ट करना है, कनेक्ट करना है कि बच्चा हमारी बात को और हमारी बात बच्चे को समझ में आए। ऐसा नहीं कि जैसे हमने कहा पहले पिछले वीडियो में कहा, आपने आपको भी अनुभव होगा इन चीज़ों के कि अगर हमारे भाषा की जानकारी नहीं हो, अगर हम आपको पढ़ा रहे हैं और हम उर्दू में बोल रहे हैं और आपको उर्दू समझ में नहीं आता है, तो आप कैसे सीखेंगे? पॉसिबल नहीं है। यही कारण है कि Jtet की तैयारी करने में हमने भाषा की जानकारी दी जाती है। एक सब्जेक्ट होता है, एक टॉपिक भाषा का ही होता है, और जिसको लैंग्वेज वन, जिसमें खोरठा, नाग, मतलब जिसको हम लोग जनजातीय क्षेत्रीय भाषा पढ़ने को दिया जाता है। तो हमें क्या करना है, शिक्षण अधिगम की मूल प्रक्रियाएं क्या-क्या है, शिक्षण अधिगम को करने में और लोगों को शिक्षा देने में, बच्चों को शिक्षा देने में हमें क्या-क्या प्रक्रियाओं का उपयोग करना चाहिए, किन-किन प्रक्रियाओं का उपयोग करने से हमें, हम बच्चों के साथ ज़्यादा कनेक्ट हो सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे बीच एक है। और अगर इससे अगर सवाल की बात करें तो इससे सवाल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक में आता है, तीन और चार, तीन और चार सवाल पूछते आए हैं हमेशा, कभी तीन तो कभी चार सवाल पूछे आए हैं।
तो ये शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया कभी-कभी दो सवाल भी पूछा है, तो दो को भी ले सकते हैं हम लोग, ऐसा नहीं कि दो सवाल, कभी-कभी दो सवाल भी पूछा है, ठीक है। तो शिक्षण अधिगम की मूल प्रक्रियाएं जो है दो, तीन और चार, ये दो सवाल या तीन सवाल या चार सवाल ये बार-बार पूछते आए हैं, ठीक है। तो हम लोग इस पर भी डिस्कशन करेंगे। जो चार चार नंबर वाले जो टॉपिक्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से आते हैं। ये देखने में छोटा लग रहा है कि शिक्षण अधिगम की प्रक्रियाएं, लेकिन शिक्षण अधिगम कैसे किया जाएगा, इनमें किन किन गुणों का उपयोग किया जाएगा, किन किन प्रक्रियाओं का उपयोग किया जाएगा, किन किन चीज़ों को संयोग करके हम लोग ऐसा उपयोग करें कि सामने वाले को लगे कि ये जो है हमें जो पढ़ा रहे हैं सर वो हमें सही में समझ में आ रहा है। कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे से अपोजिट टीचर्स मिल जाते हैं या टीचर के अपोजिट बच्चे मिल जाते हैं। अब टीचर भी समझ लेता है कि बच्चा नहीं समझ रहा है, मत समझाओ, नहीं समझेगा दस बच्चा में एक बच्चा तो चलेगा। हमारे क्लास में अगर तीस बच्चा है, एगो नहीं समझेगा तो उनतीस को समझा तो रहे हम। लेकिन नहीं, शिक्षा शास्त्र ये नहीं कहता है। शिक्षा शास्त्र कहता है कि अगर आपके क्लास में तीस बच्चा बैठा हुआ है तो आपको तीस को समझाना है। एक बच्चा अगर अशक्तता है, उसको समझने में अशक्तता है, तो आपके पास ये सख्तता होनी चाहिए, ये समझदारी होनी चाहिए, ये समझ होनी चाहिए कि इसे किस प्रक्रिया द्वारा समझाया जाए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें सीखेंगे। आगे बढ़ते हैं। बालक एक समस्या समाधक तथा अन्वेषक के रूप में। देखिए बालक क्या है ना, बालक एक समस्या है। अब कहेंगे समस्या कैसे सर? बालक एक समस्या है क्योंकि जब आपके पास बालक आता है, अगर हम जीरो लेवल की बात करें, जब नर्सरी में आता है तो बालक एक, बालक का घर, माँ बाप, पूरा का पूरा परिवार एक विद्यालय बन जाता है। बालक अपने जैसे लोगों के साथ नहीं जुड़ा हुआ होता है। मतलब क्या कि जब बालक घर में होता है पाँच साल के उम्र के पहले, तो बालक अपने, अपना दोस्त जो है अपने दादा को, दादी को, मम्मी को, चाचा को, चाची को मानता है। लेकिन जब वो विद्यालय पहुंचता है साथ, तो उसे लगता है कि मेरे जैसे तो बहुत स्टूडेंट हैं, तो वो अपने लिंग वाले साथ दोस्ती करता है, मतलब लड़के के साथ दोस्ती करना शुरू करता है, लड़के लड़के के साथ दोस्ती करता है, लड़की लड़कियों के साथ दोस्ती करना शुरू करते हैं। तो इस तरह जो है वो क्या करता है, एक समस्या समाधान, मतलब उसके बाद उसके दिमाग में समस्या आना शुरू होती है। बालक, हमें क्या पढ़ना है, मेन टॉपिक क्या है, बालक। एक बालक को पढ़ना है किस रूप में, तो एक समस्या समाधान के रूप में और अन्वेषक के रूप में, मतलब समस्या को समाधान करने वाले के रूप में, मतलब किसी भी चीज़ को वो क्रिएटिविटी के साथ वो खत्म करना चाहता है, क्रिएटिविटी के साथ समझना चाहता है और बनाना चाहता है, चाहे वो उसके लिए हो ना या ना हो। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि जब वो बड़ा होना शुरू हो जाता है, आपने देखा होगा कि नर्सरी एलकेजी में बच्चा बहुत मेहनत से पढ़ाना पड़ता है उसको, वन टू में जब बच्चा आता है तो उसके अंदर जो है इतनी सीखने की प्रवृत्ति आती है, जो अच्छा बच्चा होता है वो आपसे बार बार पूछता है, सर ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, हमने बना लिया, आप देख लीजिए, ऐसे लीजिए, वैसे कीजिए, इन सारी चीज़ें। तो वो समस्या का समाधान, समाधक है। और साथ में अन्वेषण, उसके अंदर जो है सीखने की प्रवृत्ति आ रही है। बहुत सारे बच्चे उसके, उसको देखकर भी ये करना शुरू कर देते हैं। तो हमें बालक को समझना है, और ये जो बालक को समझने वाले टॉपिक्स हैं, इससे दो नंबर, एक या दो नंबर का जो है हमेशा सवाल पूछा जा रहा है। ठीक है, बच्चों में अधिगम की वैकल्पिक अवधारणाएं। देखिए, एक अधिगम की वैकल्पिक अवधारणाएं मतलब कुछ ऐसी बच्चों में एक कुछ ऐसी अवधारणाएं होती है जो उसके अंदर पहले से होती है। जैसे हो सकता है कि वो बच्चा गणित में अच्छा ना हो लेकिन विज्ञान में अच्छा हो, वो बच्चा विज्ञान में अच्छा ना हो लेकिन गणित में अच्छा हो, वो बच्चा खेलने में अच्छा हो लेकिन पढ़ने में अच्छा ना हो। इन सारे बहुत सारे चीज़ें वैकल्पिक रूप में उसके पास होती है। तो बच्चे के अधिगम की वैकल्पिक अवधारणाएं को टीचर को समझना होगा कि अगर बच्चा क्या सोच रहा है, उसे बिना बताए आपको समझना होगा, तब तो आप उसे सही तरीके से ट्रीट कर पाइएगा। तो बच्चे के मनोमस्तिष्क को आपको सही तरीके से समझने की जो है, इसमें हम लोग समझेंगे उन्नीसवां नंबर पॉइंट में। और इससे अगर हम लोग देखें तो इससे हमेशा एक या दो नंबर का सवाल पूछा जाता रहा है। एक नंबर का या दो नंबर का सवाल जो है वो पूछा जाता है, जा रहा है। आगे है संज्ञान एवं संयोग, संवेग। संज्ञान एवं संवेग की बात करें तो इससे हम लोग देखें तो कितना नंबर का टॉपिक है, बीस नंबर का। इससे अगर हम लोग देखें तो एक या दो नंबर का सवाल जो है पूछते आ रहा है। ये जो है बच्चे के, बच्चा जो है क्या संज्ञान लेता है, बच्चा जो उसके प्रति क्या सीखता है। आपने होमवर्क दिया, बच्चा क्या करता है, कोई कोई बच्चा क्या करता है, होमवर्क बनाता है, उसके बाद उसे भूल जाता है, होमवर्क बन गया कल मार से बच जाएंगे। लेकिन बहुत सारे बच्चे जो हैं उसे एक सीखने के सीख के रूप में लेते हैं कि नहीं, हमें पीछे वाला भी बना लेना चाहिए, हम पीछे वाला भूल रहे हैं, इन सारी चीज़ों, जबकि हम लोग क्लास में कहते हैं। तो संज्ञान एवं संवेग जो है हमें उन सारे चीज़ों को डिस्कशन करने में सहायता करेगी। अभिप्रेरणा एवं अधिगम, क्या है, एक प्रेरणा होती है, मतलब प्रेरणा होती है हम जो कह रहे होते हैं वो हम सभी, देखिए आप शिक्षक हैं, हम शिक्षक हैं, तो हम, हम सभी का ये दायित्व तो बनता है कि हम बच्चों को प्रेरित करें। लेकिन बच्चा प्रेरित कब तक होता है ये उस पर निर्भर करता है। बच्चा क्लासरूम तक प्रेरित है, बच्चा घर जाने तक प्रेरित है, कि बच्चा घर जाने के बाद भी बहुत सारे लोगों के साथ मिलने के बाद भी उसके अंदर प्रेरणा की भावनाएं बची हुई है, ये उस पर निर्भर करता है। तो उसके अंदर जो अभिप्रेरणा है, मतलब पहले से जो प्रेरणा उसके पास दिए हैं कि बच्चा माता पिता को प्रणाम करके आए, बच्चा बड़ों का आदर करे, बच्चा बहुत सारे लोगों के सम्मान करे, हमें बच्चा को कह सकते हैं कि बच्चा जब हमारे पास आता है तो वो एक, जिस तरह कहते हैं ना कि घड़ा के समान है, उसे लोग कुम्हार जो है वो ठोक पीट के एक सुंदर घड़ा बनाता है। वही अभिप्रेरणा बच्चे को हमें देना है और साथ में उधर अधिगम के साथ जोड़ के बताना है कि आखिर ये हमारे सीखने में क्या मदद करेगा, हमें सिखाने में क्या मदद करेगा। अगर इससे पूछें, इससे अगर बात करें कि कितने नंबर के सवाल आते हैं, तो इससे हमेशा दो या तीन नंबर के सवाल आते हैं, मतलब दो सवाल या तीन सवाल। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, ये एक इम्पॉर्टेंट है कि सरकार ने हमारे लिए किस तरह की पाठ्यचर्या बनाई है। ये आपने बहुत बार पढ़ा होगा, किताब के फर्स्ट पेज में लिखा होता है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के अनुसार आपके किताब को ये बनाया जा रहा है, इसमें ये चीज़ें दी हुई है, इन चीज़ों से ये सीखेंगे। आपके हर एक एनसीईआरटी बुक में, हर एक स्कूल्स के बुक में पहला पेज में आभार में यही लिखा होता है या प्रस्तावना में लिखा होता है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा में हमें क्या-क्या चीज़ें हैं, हमारे पास किन-किन चीज़ों का संबंध है और कैसे उन चीज़ों कंटेंट को सरकार ने किताब के माध्यम से हमें दिया है, बच्चे के साथ कैसे प्रस्तुत करना है, इनके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। और ये एक नंबर का सवाल देता है और कभी-कभी नहीं भी देता है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं माना रख रखते हैं, हमेशा एक नंबर का सवाल पूछता नहीं है। ये एक दो बार एक नंबर का सवाल पूछा है ctet वाले एग्जाम में। हमने बोला पहले भी Jtet का एग्जाम तो बहुत कम बार हुआ है, तो Jtet के सिलेबस पे उतना ज़्यादा फोकस तो नहीं हो पाता है, क्योंकि दो बार एग्जाम होने में क्या हम लोग डिस्कशन करेंगे, कितना बार पूछा है। तो हम लोग वैसे हम वैसे भी एनालिसिस करके आपके साथ लाए हैं कि ये सवाल आपके बीच होगा। तो आज हमने बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के पूरे सिलेबस को देखा। दो वीडियो में हमने इसे क्लियर किया है। आप अगर पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले पिछला वीडियो देखें, तब फिर इस वीडियो को देखें। अगर आपको किसी भी तरह का किसी भी परेशानी हो रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं। साथ में आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे टेलीग्राम चैनल के साथ जोड़ें जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है। अपना व्हाट्सएप नंबर कमेंट करें जिससे हम आपको व्हाट्सएप के साथ जोड़ सकें और वहाँ से आपको कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे, पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा आपको। तो बहुत सारे चीज़ें आप हमारे साथ मिल के जुड़ के रहें। आप खेल खेल में पढ़ना चलेंगे। मतलब हमें देखिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम सभी शिक्षक हैं, हमें पढ़ाना भी है और पढ़ना भी है, क्योंकि Jtet निकाल लेने से नौकरी नहीं होगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे भूलना नहीं होगा कि आप Jtet निकाल लेंगे तो नौकरी हो जाएगा, कि सरकार वैकेंसी निकालेगी फिर तब तो 2016 का Jtet निकाला हुआ अभी तक झेल रहा है, 2013 का हालत ख़राब हो गया, मतलब उसका वैलिडिटी ख़त्म हो गया सर्टिफिकेट का। लेकिन हम निकालेंगे, ये इंपॉर्टेंट चीज़ रखना है। तो हमें निकालना किस तरह है, तो पढ़ाते पढ़ाते ही निकालना है। तो पढ़ाते पढ़ाते कैसे निकालेंगे, तो आप ये मान के चलिए कि जितना टाइम आप मोबाइल में व्हाट्सएप चलाते हैं उतना टाइम हम टेलीग्राम चलाएंगे और टेलीग्राम में Sunshine classes jaridih के क्वेश्चंस को डील करेंगे, वहाँ जो क्वेश्चन दिए हैं उसे डील करेंगे। आप जितना टाइम मोबाइल में हो सकता है मूवी वगैरह कुछ और देख लेते होंगे, उतना टाइम तक हम बस पढ़ लेंगे। इस तरह हमारा क्लियर होता चल जाएगा। तो हम आशा करते हैं कि आप सभी शिक्षक साथियों मेरे साथ जुड़कर खुश होंगे और मैं भी आपके साथ जुड़कर बहुत खुश हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, stay safe, घर में रहें, सुरक्षित रहें और सभी लोगों को प्यार बांटते रहें।